Hello everyone, daily PCS GK में आपका स्वागत है। चलिए पहले पिछला अभ्यास प्रश्न देख लेते हैं। सवाल था, अंतर्राष्ट्रीय श्रमिक दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शंस थे 30 अप्रैल, 1 मई, 5 जून और 22 जुलाई। तो इसका सही जवाब था ऑप्शन बी 1 मई। चलिए इसका विश्लेषण देखते हैं। हर साल 1 मई को अंतर्राष्ट्रीय श्रमिक दिवस मनाया जाता है। ये दिवस मजदूरों और मजदूरों के आंदोलन के संघर्षों और बलिदानों को याद दिलाता है। इसे मई दिवस भी कहा जाता है। इस दिवस की शुरुआत 19वीं सदी के अंत में हुई, जब दुनिया भर के श्रमिकों ने बेहतर काम करने की स्थिति, उचित वेतन और कम काम के घंटे की मांग शुरू कर दी थी। ये दिवस भारत, क्यूबा और चीन सहित 80 से अधिक देशों में मनाया जाता है। इसकी ऐतिहासिक पृष्ठभूमि पर नजर डालें तो 1 मई 1886 को शिकागो में मजदूरों ने 8 घंटे के कार्य दिवस की मांग को लेकर हड़ताल की। अठारह सौ नवासी में समाजवादी दलों के अंतर्राष्ट्रीय कांग्रेस ने पेरिस में मुलाकात की और 1 मई को मजदूर दिवस या श्रमिक दिवस मनाने का फैसला किया। भारत में पहला मजदूर दिवस 1 मई 1923 को चेन्नई में मनाया गया था। पहले मई दिवस समारोह का आयोजन लेबर किसान पार्टी ऑफ हिंदुस्तान द्वारा किया गया था। चलिए अब आज का पहला सवाल देखते हैं। गुजरात को किस वर्ष अलग राज्य का दर्जा प्राप्त हुआ था? 1950, 1955, 1960 या फिर 1970? तो सही जवाब है ऑप्शन सी 1960। 1 मई को गुजरात ने अपना स्थापना दिवस मनाया। 1 मई 1960 को गुजरात बॉम्बे राज्य से अलग होकर नया राज्य बना था। इसको भाषाई आधार पर नया राज्य बनाया गया था। गुजरात के बारे में बात करें तो ये उत्तर में पाकिस्तान और उत्तर पूर्व में राजस्थान, पूर्व में मध्य प्रदेश, दक्षिण में महाराष्ट्र राज्य और दीव, दमन, दादरा और नगर हवेली के केंद्र शासित प्रदेशों से घिरा है। गिरनार पहाड़ियों में रॉक शिलालेख से पता चलता है कि मौर्य सम्राट अशोक ने लगभग 250 ईसा पूर्व में गुजरात में अपने साम्राज्य का विस्तार किया था। गुजरात के पहले स्वतंत्र मुस्लिम शासक अहमद प्रथम ने 1411 में अहमदाबाद की स्थापना की। ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने 1818 में सूरत में अपना पहला कदम रखा। 1947 में भारतीय स्वतंत्रता के बाद सौराष्ट्र और कच्छ को छोड़कर सभी गुजरात 1 मई 1960 तक बॉम्बे राज्य का हिस्सा रहे। अगला सवाल, लक्षद्वीप का सबसे बड़ा द्वीप है मिनिकॉय, कवरत्ती, अमीनी या फिर एंड्रोट? तो जवाब है ऑप्शन डी एंड्रोट। हाल ही में भारत की जी ट्वेंटी अध्यक्षता के तहत साइंस ट्वेंटी एंगेजमेंट ग्रुप की बैठक लक्षद्वीप में शुरू हुई है। लक्षद्वीप अरब सागर में स्थित है और ये 36 द्वीपों का एक समूह है। मलयालम और संस्कृत में लक्षद्वीप का नाम 1 लाख द्वीप है। एंड्रोट द्वीप 4.90 वर्ग किलोमीटर के क्षेत्रफल के साथ सबसे बड़ा द्वीप है। ये एकमात्र द्वीप है जहां बहुत छोटा लेगून क्षेत्र है। मिनिकॉय द्वीप लक्षद्वीप का दक्षिणी सबसे बड़ा द्वीप है। नेक्स्ट सवाल, net zero innovation virtual centre Bharat और किस देश की पहल है? यूके, यूएसए, फ्रांस या फिर कनाडा? तो सही जवाब होगा ऑप्शन ए यूके। हाल ही में भारत ने net zero innovation virtual centre की स्थापना की घोषणा की है। ये भारत और यूके की एक संयुक्त पहल है।
इसका उद्देश्य विज्ञान और प्रौद्योगिकी, विशेष रूप से जलवायु परिवर्तन और पर्यावरण के मुद्दों पर सहयोग बढ़ाना है। ये दोनों देशों के बीच ज्ञान के आदान प्रदान, नवाचार, अनुसंधान और विकास, क्षमता निर्माण तथा नीतिगत संवाद की सुविधा भी प्रदान करेगा। ये उत्सर्जित और वातावरण से रिमूव किए गए ग्रीन हाउस गैसों की मात्रा को संतुलित करते हुए शुद्ध शून्य उत्सर्जन लक्ष्य प्राप्त करने में मदद करेगा। चलिए अगला सवाल देखते हैं। बैडमिंटन एशिया चैंपियनशिप 2023 का आयोजन कहाँ किया गया है? दुबई, पेरिस, लंदन या फिर बीजिंग? सही आंसर है ऑप्शन ए दुबई। प्रधानमंत्री मोदी ने सात्विक साईराज रंकी रेड्डी और चिराग शेट्टी को बैडमिंटन एशिया चैंपियनशिप का खिताब 2023 जीतने पर बधाई दी है। खिताब जीतने वाली ये पहली भारतीय पुरुष युगल जोड़ी बन गई है। इन्होंने मलेशिया के होंग यू सिन और टीओ ई यू को दो एक से हराकर इतिहास रच दिया है। इस चैंपियनशिप का आयोजन दुबई के अल नस्र क्लब में 25 अप्रैल से 30 अप्रैल तक किया गया था। बैडमिंटन एशिया चैंपियनशिप 2023 टूर्नामेंट का चालीसवां संस्करण है। ये पहली बार मिडिल ईस्ट में आयोजित किया गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम कब अधिसूचित किया गया था? 2011 में, 2012 में, 2013 में या फिर 2014 में? उत्तर होगा ऑप्शन सी 2013। इस वर्ष राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम को 10 वर्ष पूरे हुए हैं। हाल ही में केंद्र ने स्कूलों और आंगनबाड़ियों में भोजन के पोषण मानकों को संशोधित भी किया है। राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम को वर्ष 2013 में अधिसूचित किया गया था। इसका उद्देश्य एक गरिमापूर्ण जीवन जीने के लिए लोगों को वहनीय मूल्यों पर अच्छी गुणवत्ता के खाद्यान्न की पर्याप्त मात्रा उपलब्ध कराना था। इस अधिनियम में महिलाओं और बच्चों के लिए पौष्टिक सहायता पर भी विशेष ध्यान दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, दिमासा समुदाय किस राज्य से संबंधित है? ओडिशा, असम, आंध्र प्रदेश या फिर राजस्थान? सही जवाब है ऑप्शन बी असम। हाल ही में दिमासा नेशनल लिबरेशन आर्मी संक्षिप्त में डीएनएलए ने असम सरकार एवं केंद्र सरकार के साथ एक शांति समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। ये असम के दीमा हसाओ और कार्बी आंगलोंग जिलों में सक्रिय एक विद्रोही समूह है। दिमासा असम की प्रमुख जनजाति और सांस्कृतिक रूप से समृद्ध समुदाय में से एक है। दिमासा द्वारा बोली जाने वाली भाषा तिब्बती बर्मन भाषाई समूह से संबंधित है। ये असम के दीमा हसाओ, कार्बी आंगलोंग, कछार, होजाई एवं नागांव जिलों के साथ साथ नागालैंड के कुछ हिस्सों में रहते हैं। चलिए अगला सवाल, कदम राजवंश का संस्थापक कौन था? शांतिवर्मन, काकुत्सवर्मन, मयूर शर्मन या फिर कंगवर्मन? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन सी मयूर शर्मन। कदम वंश का संस्थापक मयूर शर्मन था एवं उसने पल्लवों के विरुद्ध विद्रोह कर अपनी स्वतंत्रता घोषित की थी। मयूर शर्मन ने बनवासी या वैजयंती को अपनी मुख्य राजधानी तथा पालासिका को उपराजधानी बनाया था। कदम शासकों की वंशावली की जानकारी एकमात्र तालगुंड स्तंभ लेख से प्राप्त होती है। मयूर शर्मन के पश्चात इस कुल का सर्वाधिक शक्तिशाली शासक काकुत्सवर्मन था, इसलिए विकल्प सी सही है। अगला प्रश्न, ambedkar circuit से संबंधित चैत्य भूमि निम्नलिखित में से किस शहर में अवस्थित है? मुंबई, नागपुर, रायगढ़ या फिर महू? सही आंसर है ऑप्शन ए मुंबई। सरकार ने पहली बार वर्ष 2016 में ambedkar circuit या पंचतीर्थ का प्रस्ताव रखा था। सरकार द्वारा घोषित पर्यटन सर्किट के पांच शहर हैं।
जन्मभूमि, मध्य प्रदेश के महू में अंबेडकर का जन्म स्थान। शिक्षा भूमि, लंदन में वो स्थान जहां वो अपने अध्ययन काल में रहते थे। दीक्षा भूमि, नागपुर में वो स्थान जहां उन्होंने बौद्ध धर्म ग्रहण किया। महापरिनिर्वाण भूमि, दिल्ली में उनके निधन का स्थान। और चैत्य भूमि, मुंबई में उनके अंतिम संस्कार का स्थान। इसलिए विकल्प ए सही है। चलिए आगे बढ़ते हैं। चर्चा में रहा ब्लू बगिंग शब्द संबंधित है साइबर अटैक से, जलवायु परिवर्तन से, क्रिप्टो करेंसी से या फिर ऐतिहासिक स्मारक से। सही आंसर होगा ऑप्शन ए साइबर अटैक। हाल ही में आंध्र प्रदेश पुलिस ने ब्लू बगिंग के बढ़ते खतरों के प्रति सचेत करते हुए लोगों को सावधान रहने की चेतावनी दी है। दरअसल ब्लू बगिंग हैकिंग का एक प्रोसेस है और डिवाइस के ब्लूटूथ में सेंध लगाकर उसके जरिए साइबर हमला करता है। वाईफाई की तरह ब्लूटूथ को भी टारगेट कर हैकर इसके जरिए आपके गैजेट का एक्सेस पाकर आपकी निजी जानकारी चोरी कर सकते हैं। कई स्मार्टफोन्स में डिस्कवरी मोड पर उनकी ब्लूटूथ सेटिंग्स होती हैं, जिससे हैकर्स के लिए डिवाइस से 10 मीटर के दायरे में फोन तक पहुंचना आसान हो जाता है। इसे रोकने के लिए ब्लूटूथ को बंद करना और उपयोग में नहीं होने पर पेयर्ड ब्लूटूथ उपकरणों को डिस्कनेक्ट करना आदि शामिल है। चलिए अब नोट कर लीजिए अभ्यास प्रश्न। उभरते खतरों के लिए तैयारी और लचीलापन यानी PRET पहल किसके द्वारा लॉन्च की गई है? ए विश्व बैंक, बी विश्व स्वास्थ्य संगठन, सी यूनिसेफ या फिर डी जर्मन वॉच। तो सवाल का जवाब कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। मुलाकात होगी अगले एपिसोड में, तब तक के लिए जय हिंद।